एक लड़की थी बहुत हसास तबियत की और उसके बूड़े माबाप थे और उसकी चार-पाँच बेहने थी अभी बेहनों की शादी नहीं हुई थी उसकी खुद की भी नहीं हुई थी और बाप को ऐसा मर्ज हो गया था कि रोजाना दवाईयां चाहिए थी और दवाएं बड़ी महंगी थी और माँ भी मरीज थी कोई भाई नहीं था उसका और जब गुर्बत आती है तो रिष्टेदार भी कोई कामवाम नहीं आते यह सब फुदूल बाते हैं अब कोई रिष्टेदारी नहीं सब बोलने की बाते हैं कहते हैं जब पैसा पास में हो तो दूर के रिष्टेदारों को भी चच्छा बाबा कहके बुलाया जाता है और पैसा पास नहीं हो तो सगे भाई को भी कोई भाई कहने के लिए तयार नह गया चन्द लोग हैं जो बेचारे दीन पर हैं उनका तो कुछ कहना ही नहीं वो बहुत मुठी बर लोग हैं चन्द लोग हैं कोई रिष्टेदारी नहीं निबाई जा ली बलके आज के दौर में तो वफा वो ढूंड़िये वफा वफा और महवत बहुत महंगी है नहीं मिलती बलके महंगी होती तो भी मिल जाती अब तो ये मार्केट से ही खतम हो गए मुझे तो ऐसा लगता है जिस दिन से अबास चले गए गाजी अबास उस दिन से दुनिया से वफा चली गए अब उसकी रमक ऐसी बाकी है जैसे सूरच के चले जाने के बाद थोड़ी सी उफ़क जो बाकी रह जाती है सूरच के बस ऐसी वफ़क थोड़ी सी बाकी रह गए ये वफा की अब वफा नहीं है अब वफा नहीं अब बेवफाई बेवफाई रिष्टे पहले क्या निभाए जाते थे भाई जब कपड़े लाने के लिए जाता था तो पहले अपने भाई से पुछ लदा कि तिरे बच्चों कपड़े आ गए फिर जाते अपने हिस्से का खाना भाई भाई को खिला देता था और आज तो मारा पिटी होती इसी पर कि उसमें मेरे हिस्से का क्यों खा गए नहीं रहा नहीं इसलाम सीखा ही नहीं बस इतना ही पड़ा कि नमाज इसलाम है दाड़ी इसलाम है टोपिस नहीं बस इतना ही तका नमाज रिष्टों को निभाना गरीबों का ख्याल करना दिलों को साफ रखना पाकिजगी रखना ये इस्लाम मुकमल पैदा होने से लेकर मरने तक सारी चीज़े इस्लाम बयान कर चुका गुर्बत थी गरीबी थी मुफलिसी थी कुछ नहीं था खाने पीने का नहीं था तो दवा का इंतिजाम क्या होता बहनों को रिष्टे भी नहीं आ रहे थे कुछ लड़कियां होती है बड़ी हसास वो भी हसास किसम की थी उसने सोचा मांगते हैं कोई देता नहीं कोई मदद नहीं करता कोई इंदाद नहीं करता क्यो सीधे हाथ से देते हैं तो उल्टे हाथ को भी खबर ना हो अब वो लोग का रहा है वो लोग नहीं रहे इल्ला माशाला चले गए कबरों के अंदर अब तो नाम चाहिए नाम और इंसान पूरी जिंदगी नाम के लिए मरता है जिस दिन मर जाता है सबसे पहले जो उससे छीना जाता है वो उसका नाम ही होता है इनसान नाम के लिए मर रहा है सब काम नाम के लिए कर रहा है ये नाम के लिए वो नाम के लिए वो नाम के लिए मयद में भी जा रहा है तो नाम के लिए जनादे में भी जा रहा है नाम के लिए शादियों में भी जा रहा है नाम के लिए जिस दिन मुरेगा, अँब बदबाख, जिस दिन मरेगा, अला के लिए, तुने कुछ नहीं किया, सबसे पहले तेरा नाम ही चीना जाएगा, ये नहीं कहा जाएगा, के, फुलाँ को इछाओ, फुलाँ को निलाओ, फुलाँ को निलाओ, नहीं लोग कहेंगे मैयत कब जा रही है मैयत कब उठा रहे हैं मैयत को कब निला रहे हैं मैयत को कब दफन करें अरे तुझे मैयत का नाम दे दिया और जिसने नाम के लिए काम नहीं किया अगर उसको 900 साल हो गए कबर में जाने के लिए تو आजब bhi ya wardик ardil awakening शेम दिल्ला के वजीफे बढ़े जा रहे वजीफे बढ़े जा रहे जिनों ने बढ़े जाला के लिएक काम किया और आजब भी वजीफे काम आ रहे गरीब नवाँ करना हमाँ आजब या घाजाज़ा आजब को पुकारा जा रहे या मुईन हक मुईन की सदाइं आज भी लग रही है या फरीद हक फरीद की सदाइं भी लग रही है या साबिल हक साबिल की सदाइं भी लग रही है और इन्शालला या अली मौला के नारा तो ग्यामत तक लगता रहे जिनों ने अल्ला के लिए काम किया आज ये उनके नाम मौझूद है और ये नाम बिगड़िया बना रहे हैं नाम के लिए मत जीओ अल्ला के लिए हमारा जीना भी अल्ला के लिए हमारा मरना भी अल्ला के लिए इतनी शबी बिगड़ गई नेकी की कोई ज्यादा शोशल वर्क करने लगता है तो लोग कहते है कि एलेक्शन में खड़े होने का इरादा होगा शायद अब अगर कोई जलसा भी करता है बिचारा इस तरह माशिरा का तो लोग यह कहते है कि इसका भी वही इरादा होगा इसलिए कि लोगूने नेकियां इसी किया अठीजान, खट्व किया लोग औने ली आठागी किया बर्द्नाम किया mają लेकिन आप से कहते हूँ अछी नेकिय करके देखो, मर के भी कि ख़िए हो लड़की थी बहुत हसास तबियत की उसने सोचा कि कोई ना चंदा देता है ना कोई मदद करता है ना कोई इमदाद करता है आज उसने फैसला कर लिया कि मैंने आज से जिस्म बेचने का कारोबार शुरू करना है जिस्म फरोशी का कारोबार शुरू करना है इसलिए के मेरा घर जो चल सकता है बड़ी रकम से ही चल सकता है क्योंकि है सेकडो हजारों रुपे तो माबाप की दवा में फिर बेहनों की शादी मेरी आवरू बिग जाए अगर बेहनों की इज़त से शादी हो जाए तो फिर इसमें से बड़ी बात में ले क्या होगी और मेरे माबाब का इलाज होता रहे मरने से बच जाएंगे इस से बहतर क्या होगा मैं एक तबा हो जाओंगी लेकिन पूरा घर तबाई से बच जाएगा उसने बुरका ओड़ा उसके पस मेक अप के लिए सामान भी ने ता मूद होया बुरका ओड़ा लेकिन गरीब थी मगर कुद्रत ने हुसन बहुत दी हसीन थी शाम को चुपके से बाबा की अजाज़त और मा की अजाज़त के बगएर बुरका ओड़ करके वो हसन की मंडी में पहुँची और वहाँ जाकर के अपना फटा पुराना बुरका उतारा कपड़े भी अच्छे बहुत नहीं थे और बैड़ गई लेकिन पूरे बाजार हसन में उससे ज्यादा कोई खुबसूरत नहीं था औरों के यह बनावट थी इसके यह हकीकत थी वागई वो बहुत खुबसूरत थी आज उसकी मजबूरी उसको बाजार हसन में बिठाने पर मजबूर कर गई और वो बैठी थी और इस तरह की कितनी बेटियां होगी मुसल्वानों की जिनको मजबूरिया वहां तक ले जाती होगी लेकिन याद रखना बड़ी दाड़ियां बड़ी टोपियों वालो एक एक दो दो करोड रुपे मजजित के मिनार और गंबदों में खर्च करने वालो और गरीबों का खयाल न करने वालो कहीं तुम्हारी अबादते तुम्हारे मुँपे फैक ना मारी जाए कि तुमने नामो नमूद की खातिर तो कौम के पैसे को बरबाद किया लेकिन कौम की गरीब बेटियों की जरुरत का तुमने खया नहीं किया क्या जवाब देंगे लोग अल्ला की बारगाह के अंदर वो बैटी थी बाजार हुस्ट में सबसे ज्यादा खुबसूरत थी लेकिन चुके माबाब ने तर्बियत ऐसी की थी कि उसकी नजर किसी मर्द की तरफ उठती नहीं थी जो भी मर्द आता था उसका कलेजा धक धक करता था वो कंखियों से चुराईवी नजरों से देखती थी कि आने वाला आ रहा है लेकिन कुद्रत का करना की अजीब क्या मामला होता था कि हर आने वाला जब उसके करीब आता था तो उसकी नजर छुक जाती उस पे नजर उटbay से नजर चुक जाती और वो आगे चला जाता था किसी और को लेके चला जाती ये सुचनी थी अब कोई ले जाएगा अब कोई ले जाएगाएगा लेकिन कोई उसको ले न गया हता के निस्फ श्व गुजरी आदी राद गुजरी और बाजार हुस्न खत्म हो गया गाहग भी खत्म हो गया ये रोने लगी आज इतना बड़ा फैसला किया था अबरू बेचने का सिर्फ माबाब की बीमारी के लिए बेहनों के शादी के लिए लेकिन किस्मत की मारी किस्मत की मारी थी लेकिन किस्मत की हारी नहीं थी किस्मत की मारी आज यहां से भी नाकाम जाहिरी नाकाम लेकिन हकीकत में कामियाब लोट रही थी नाकाम भुस्ने का मैं नाकाम जा रही हूँ कि मेरे वुसनों को किसी ने खरीदा नहीं फिर बुर्का पेना और सिस्कियां लेते वे रोते वे जब वो अपने घर की तरफ बड़ी छोपड़े की तरफ दस्तक दी घर में कोराम था शरीफ की बेटी चंद घंटे घर से गायब हो जाए तो उनके लिए तो मौट से बत्तर होता है वो दिन पूरे गर में को बहने रो रही है मारो रही है बाप रो रहा है मेरी बेटी कहाँगी मेरी बेटी दस्तक लगए दिल की धड़कने तेज़ होगी दर्वाजा खुला अंदर आई बाप ने कांपते वे बिस्तर से उठा और कहा अधी रात पहली बार कहां गई थी बेटी ने का बाबा पहले माफ करो पहले माफ करो फिर बताओंगी कहां गई थी का तुझे माफ तो कर दिया लेकिन पहले बता कहां गी थी बेटी ने बाप के कदम पकड़कर माँ के हाथ थर थराते वे थाम करके कहा आज बहुत बड़ा फैसला कर लिया था क्योंके कोई हमारी मदद नहीं करता कोई हमारी इमदाद नहीं करता घर में खाना नहीं है तो तुम्हारी दवा का इंतिजाम कहा से होगा कोई बेटा नहीं है आपका मैं तुम्हें मरता नहीं देख सकती तुम्हारी बीमारी को बढ़ता नहीं देख सकती तो मैंने फैसला किया था कि अपना जिसम बेच दूँगी आज और जिसम बेच करके बड़ी रक्मे आती है तो उसी रक्म से तुमारी बीमारी का इलाट भी करूँगी बेहनों के शादिया भी करूँगी बाप की नगल नजरे फटी के फटी रह गई माँ की नजरे फटी के फटी रह गई बेहने मुझ खुल गए क्या कह रही हो फिर क्या हुआ और का फिर हुआ ये कि आज में तुम्हारी अजाज़त के बगए चुपके से बाजार हुसन में जिसम बेचने के लिए गई थी लेकिन जो भी आता था खुदा जाने क्या होता था उसकी नजरे जुक जाती थी आगे बढ़ जाता था आगे बढ़ जाता था हत्ता के सब चले गए बाजार हुसन खत्म हो गया गाहत भी खत्म हो गये लेकिन मेरे हुसन को कोई खरीद न सका और मैं नाकाम लेकिन हकीकत में काम्याब लोटी बाप ने अपनी बेटी की पेशानी चुम के का मेरी बेटी व्ला दला बिल्ला अल्ला की कसम खा के कहता हूँ कि एक रात तु वहाँ बैठी अगर एक हजार रात भी तु वहाँ बैखती तो तेरे हुसन को कोई खरीद नहीं सकता था तुझे कोई हात नहीं लगा सकता था क्योंके बेटी मुझे अपने किरदार पर नहीं अपने नभी के फर्मान पर इतिमाद है मेरे नभी ने कहा कमा तदीन उतुदान तुम जैसा करोगे वैसा पाओगे तेरा बाप गरीब था लेकिन आज तक तेरे बाप ने किसी औरत को नजर भर के नहीं देखा जब मैंने किसी को नजर भर के नहीं देखा तो कोई मेरी बेटी को पाप की नजर से कैसे देख सकता है अल्ला ने मेरी बेटी की आबरू की इज़त की हिवाज़त फरमाई और वो बाप रोने लगा अंदाजा फरमाएं यह है निगाहों का तकद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् पुमस्की यारेच्टा करना राढ Matthा करना भcción में कि अ मेरी नायो बहिंगर हम्म मैं